एक बार praacheen shahar vaaraanasee में parashuraam नाम के एक बुद्धिमान ऋषि रहते थे। वह अपने गहन ज्ञान और भगवान शिव के प्रति भक्ति के लिए जाने जाते थे। एक दिन जब वह गंगा के किनारे ध्यान कर रहे थे, एक युवा ब्राह्मण एक प्रश्न लेकर उनके पास आया। ब्राह्मण ने कहा, हे श्रद्धेय ऋषि, मैं लगन से धर्मग्रंथों का अध्ययन कर रहा हूँ, लेकिन मैं अभी भी वास्तविकता की प्रकृति के बारे में उलझन में हूँ। क्या आप इसे बेहतर ढंग से समझने में मेरी मदद कर सकते हैं? parashuraam ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, युवा, वास्तविकता की प्रकृति बहती हुई गंगा की तरह है। जैसे नदी लगातार बदल रही है, वैसे ही वास्तविकता की हमारी धारणा भी है। कुंजी यह समझने में निहित है कि अंतिम सत्य हमारी सीमित इंद्रियों और बुद्धि से परे है। ब्राह्मण ने सोच समझकर सिर हिलाया और parashuraam के मार्गदर्शन से वह स्वयं और ब्रह्मांड की गहरी समझ पाने के लिए आध्यात्मिक यात्रा पर निकल पड़ा। यह कहानी हमें हमारी आध्यात्मिक गतिविधियों में ज्ञान और मार्गदर्शन प्राप्त करने का महत्व सिखाती है और यह कि वास्तविकता की प्रकृति sanaatan dharma में एक गहन और हमेशा विकसित होने वाली अवधारणा है।